हेलो दोस्तों, आज हम आपके साथ में डिस्कस करेंगे कि आप STS bus के टिकट ऑनलाइन से कैसे बुकिंग करेंगे। इसके लिए आपके पास क्या डॉक्यूमेंट होना है, कौन सा वेबसाइट में आपको जाना है, ये सारे डिटेल्स के साथ में आपके साथ में हम डिस्कस करेंगे। चलिए देखते हैं। इससे पहले
आप अगर मेरे चैनल में न्यू है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करना, फॉरवर्ड करना, ताकि मेरे वीडियो से किसी का हेल्प हो सके।
तो सबसे पहले आपको इस पोर्टल पे चले जाना है। यहाँ में जाने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर बुक tickets है, इस पर क्लिक करके भी आप टिकट बुक कर सकते हैं। और उसके साथ साथ यहाँ पर देखिए राइट हैंड साइड में एक लॉगिन आइकन है, आपको यहाँ पर क्लिक नहीं करना है क्योंकि ये एडमिन के लिए है। आप चाहे तो बुक टिकट पे क्लिक करके बुक कर सकते हैं। आप डायरेक्ट यहाँ से सर्च एंड बुक में क्लिक करके भी टिकट बुक कर सकते हैं। पहले आप कहाँ से जा रहे हैं, कहाँ तक जाएंगे, उसके बाद आपको यहाँ से डेट सिलेक्ट करना है, कब जाना है आपको। उसके बाद यहाँ पर सर्च पे क्लिक करना है। आप जैसे ही सर्च पे क्लिक करेंगे आपको उस रूट के सारे बसों की इंफॉर्मेशन आपके सामने आ जाएगा, जैसे कितने टिकट बाकी है, टिकट की क्या प्राइस है, कितना डिस्टेंस है, कितने टाइम लगेगा पहुंचने के लिए।
तो ये है वो दो मेथड, आप इस दो मेथड से अपना टिकट बुक कर सकते हैं, आपको जो इजी लगता है। ये देखिए सारे बस के इन्फॉर्मेशन आ चुका है। इस रूट पे सिर्फ एक ही बस है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये बस कितने बजे छोड़ेंगे, उसके बाद कितने बजे पहुँचेगा ये बस, उसके बाद इसके टिकट का क्या फेयर है, उसके बाद यहाँ पर कितने सीट अवेलेबल है, ये सारे डिटेल यहाँ पर है। उसके बाद आपको यहाँ से बुक नाउ पे क्लिक करना है।
मान लीजिए आपका टिकट यहाँ पर अवेलेबल नहीं है तो आप यहाँ से दूसरे टिकट को भी सर्च कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए ऊपर पे दिया हुआ है सोर्स, डेस्टिनेशन एंड सर्विस, उसके बाद डेट ऑफ जर्नी। तो आप दूसरे बस के रूट को भी यहाँ से सर्च करके देख सकते हैं और आप अपना टिकट बुक कर सकते हैं। आप जैसे ही बुक नाउ पर क्लिक करेंगे आपके लिए दूसरे और एक स्क्रीन खुल जाएगा, इस पर आपको लॉगिन करना है। ये देखिए यहाँ पर खुल गया है। यहाँ पर आप एज ए गेस्ट लॉगिन कर सकते हैं, या आपका पास अगर लॉगिन आईडी है तो आप यहाँ पे रजिस्टर्ड यूज़र में क्लिक करके लॉगिन कर सकते हैं। हम यहाँ से रजिस्टर्ड यूज़र से लॉगिन कर लेंगे। ये देखिए हमारा प्रीवियस जो भी बुकिंग किया उसका डिटेल आ चुका है। उसके बाद हमें यहाँ से कितना सीट चाहिए वो सिलेक्ट करना है। हम यहाँ से एक साथ में छः सीट ही सिलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए सीट का स्ट्रक्चर आ चुका है।
लेफ़्ट साइड में दो सीट होता है एंड राइट हैंड साइड में तीन सीट होता है। हम यहाँ से सीट सिलेक्ट कर लेंगे। उससे पहले हम आपको बता देते हैं कि यहाँ पर देखिए टॉप में अवेलेबल सीट जो है वो वाइट कलर में दिखा रहा है। उसके बाद हमने जो बुक सीट किया है वो ब्लू कलर में दिखा रहा है और जो सीट बुक हो चुका है वो देखिए ऐश कलर में दिखा रहा है। उसके बाद यहाँ पर मेल, उसके बाद फीमेल एंड then sleeper दिखा रहा है। फ़िलहाल यहाँ पर कोई स्लीपर नहीं है। और उसके ऊपर में देखिए यहाँ पर बस के सारे इन्फॉर्मेशन बताया है, बस नंबर, उसके बाद कहाँ से जा रहे हैं, कहाँ तक जाएंगे, डेट, प्राइस और पैसेंजर ने कितने सीट सिलेक्ट किया है। हम यहाँ से सीट बुक कर लेते हैं। जैसे ही हम सीट बुकिंग करेंगे यहाँ पर देखिए डिटेल आ जाएगा। आपको यहाँ पर नेम फिल करना है, उसके बाद जेंडर, उसके बाद यहाँ पर देखिए कोटा जो कि कंसेशन है सीनियर सिटीज़न का, स्टूडेंट का और हैंडीकैप के लिए। आप जो भी कोटा यहाँ से सिलेक्ट करते हैं आपके पास आईडी कार्ड होना है। उसके बाद यहाँ पर देखिए नीचे बोर्डिंग पॉइंट दिया है, आप कहाँ से बोर्डिंग करेंगे उसका सारे डिटेल यहाँ पर है। आपका जो भी बोर्डिंग होगा आप यहाँ से सिलेक्ट कर लेना। उसके बाद यहाँ पर देखिए मोबाइल नंबर है एंड ईमेल है और आपको यहाँ से नीचे एक्सेप्ट करना है एंड then proceed करना है। तो जल्दी से हम इसे फिल कर लेते हैं। पहला है नेम, हम नेम डाल देते हैं यहाँ पर। उसके बाद यहाँ पर है जेंडर, जेंडर सिलेक्ट करना है मेल या फीमेल। उसके बाद यहाँ पर एज, उसके बाद आपको यहाँ से कोटा सिलेक्ट करना है जो भी हमारा कोटा है। उसके बाद हम यहाँ पर ईमेल डालेंगे एंड then यहाँ से एक्सेप्ट करके प्रोसीड पे क्लिक करेंगे। कोटा में अगर आपका कोई कोटा नहीं है तो आपको नो कंसेशन में क्लिक करना है। उसके बाद आप जैसे ही प्रोसीड में क्लिक करेंगे आपसे कुछ इन्फॉर्मेशन और पूछेगा, जैसे कि फादर नेम, आप आइलैंडर हो या नहीं, उसके बाद आईडी प्रूफ, उसके बाद जो भी आपका आईडी है उसका आईडी नंबर एंड then आपको सबमिट करना है। तो हम जल्दी से ये सारे इन्फॉर्मेशन को फिल कर देते हैं और इसे सबमिट कर देते हैं। आईडी प्रूफ के लिए आप आधार कार्ड, आइलैंडर कार्ड या फिर ड्राइविंग लाइसेंस या फिर कोई भी आईडी कार्ड जो कि गवर्नमेंट ने आपको प्रोवाइड किया है आप इसे दे सकते हैं। आइलैंडर कार्ड ये डॉक्यूमेंट सिर्फ आइलैंड वालों के लिए ही होता है। अब देखिए पेमेंट ऑप्शन आ चुका है। पहला है बस का सारे डिटेल आ चुका है, उसके बाद पैसेंजर का सारे डिटेल आ चुका है, उसके बाद जो प्राइस कलेक्शन करता है उसके सारे डिटेल्स आ चुका है। आपको यहाँ से कंफर्म में क्लिक करना है। उसके बाद आपके पास यहाँ पर पेमेंट ऑप्शन आ जाएगा जो कि पेमेंट गेटवे है। किस तरह से आपको पेमेंट करना है, यहाँ पर तीन मेथड दिया हुआ है, नेट बैंकिंग, कार्ड के मेथड से एंड अदर मेथड है।
अगर आपके पास एसबीआई का नेट बैंकिंग है तो आपको करीबन बारह रुपया का चार्जेस लगेगा। और अगर आपके अदर बैंक के नेट बैंकिंग है तो आपके करीबन अठारह रुपया का चार्जेस लगेगा। उसके बाद आप अगर कार्ड के मेथड से पेमेंट करते हैं तो आपके पास अगर एसबीआई का कोई डेबिट कार्ड है तो कोई चार्जेस नहीं लगेगा। और अगर अदर बैंक के कोई डेबिट कार्ड है तो उसके भी कोई चार्जेस नहीं लगेगा। लेकिन आप अगर क्रेडिट कार्ड से टिकट करते हैं तो आपको करीबन तेरह रुपये का चार्जेस लगेगा। उसके बाद यहाँ पर यूपीआई के थ्रू से आप अगर टिकट करते कोई चार्जेस नहीं लगता। एनएफटी के थ्रू से टिकट करते हैं तो आपको पंद्रह रुपये का चार्जेस लगता।
और कैश या चेक के द्वारा पेमेंट करते हैं तो फिफ्टी नाइन रुपीज़ का चार्जेस लगता है, जो कि बहुत ही ज़्यादा होता है एक बस टिकट के लिए।
हम यहाँ से यूपीआई को सिलेक्ट करेंगे पेमेंट ऑप्शन के लिए। यहाँ पर आप दो मेथड से पेमेंट कर सकते हैं, बीपीए नंबर डालकर या फिर क्यूआर कोड के माध्यम से भी। बीपीए नंबर क्या होता है आप अपना यूपीआई में देख सकते हैं। और क्यूआर कोड जैसे आप स्कैन करते हैं, सेम आप जैसे ही यहाँ पर क्यूआर कोड को सिलेक्ट करेंगे एक क्यूआर कोड आ जाएगा। यहाँ पर देखिए बीपीए नंबर डालना है। उसके बाद यहाँ पर आप रिमार्क डाल सकते हैं, जो भी आपका रिमार्क रहेगा। और क्यूआर कोड जैसे सिलेक्ट करते हैं, यहाँ पर देखिए क्यूआर कोड हम जैसे सिलेक्ट करते हैं क्यूआर कोड जनरेट हो गया है। अब आप जो भी यूपीआई यूज़ करते हैं, फ़ोन पे, गूगल पे या जो भी यूपीआई हो गया है, उसके क्यूआर, उसके स्कैनर को खोलना है और आपको इसे स्कैन करना है।
हम जल्दी से इसे पेमेंट कर देते हैं। उससे पहले आप यहाँ पर देख सकते हैं एसबीआई रेफरेंस नंबर है और यहाँ पर मर्चेंडाइज रेफरेंस है, अमाउंट भी है, उसके बाद ट्रांजैक्शन स्टेटस भी है। आपको इसके बीच में कुछ भी नहीं करना है। जब आप यहाँ से स्कैन करेंगे आपको ना ही रिफ्रेश करना है, ना ही बैक बटन दबाना है। आपका ट्रांजैक्शन हो जाने के बाद यहाँ पर आपका सक्सेसफुल मैसेज आ जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं योर ट्रांजैक्शन सक्सेसफुल, आपको ओके करना है। उसके बाद आपको यहाँ से प्रिंट करना है। यहाँ पर देखिए click here to print your ticket, आपको यहाँ से प्रिंट करना है। उसके ऊपर आपका पीएनआर नंबर जनरेट हो चुका है। यहाँ पर देखिए पीएनआर नंबर, तो हम यहाँ पर क्लिक करके इसे प्रिंट करेंगे। जैसे ही हम यहाँ पर क्लिक करेंगे एक नया विंडो खुल जाएगा जिसमें सारे डिटेल्स होगा, आपका पीएनआर नंबर, उसके बाद बस का डिटेल होगा, कहाँ से आप जा रहे हैं, आपका बोर्डिंग कहाँ से है, उसके बाद डेट रहेगा, उसके बाद डिस्टेंस भी रहेगा, यहाँ पर कितने पैसेंजर है, ये सारे डिटेल्स टिकट में रहेगा। उसके बाद पैसेंजर का नाम होगा एंड देन उसने कोई भी कंसेशन लिया है तो कंसेशन का डिटेल भी रहेगा, जेंडर रहेगा, एज रहेगा और सीट नंबर रहेगा। और उसके बाद होगा स्टेटस जो कि कंफर्म होने से कंफर्म रहेगा।
उसके बाद आप नीचे कुछ टर्म कंडीशन देख सकते हैं। टर्म कंडीशन बताया गया है। एक मेन पॉइंट यहाँ पर है जो कि कैंसिलेशन, रिफंड एंड रीशेड्यूल। देखिए कैंसिलेशन के लिए क्या बता रहा है कि आप अगर 24 घंटे से अंदर, 0 से 24 घंटे के अंदर अगर आप कैंसिल करते हैं तो आपका 60% डिडक्ट हो जाएगा। उसके बाद ये है बहत्तर घंटे के अंदर अगर करते हैं तो आपका 25% डिडक्ट हो जाएगा और अगर आप बहत्तर घंटे से पहले करते हैं तो फिफ्टीन रुपीज़ डिडक्ट हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पर कुछ ग्रीवेंसेस एड्रेस है, जैसा पोर्ट ब्लेयर, फरारगंज, बाराटान, रंगत, मायाबंदर एंड डिगलीपुर। आप यहाँ पर डिगलीपुर के स्पेलिंग को देख सकते हैं। डिगलीपुर के स्पेलिंग कुछ गलत है, डिसलीपुर, एक्चुअली ये डिगलीपुर होना चाहिए। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों आज का वीडियो से आप सीख गए हैं कि कैसे आपको STS bus का टिकट ऑनलाइन पे बुकिंग करना है और उसके लिए आपके पास क्या-क्या डॉक्यूमेंट होना है और आपको कौन सा पोर्टल में जाकर बुकिंग करना है। अगर आपको आज का वीडियो अच्छे लगे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करना और अपने दोस्तों में शेयर करना। Thank you watching my video.